नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही उड़द दाल वड़ी आलू का पुलाव। ये इतना बढ़िया लगता है ना। देखिए, आपने अलग-अलग तरह के पुलाव तो ट्राई किए ही होंगे, पर ये जो वड़ी आलू का पुलाव है ना, सच बता रही हूँ, मज़ा ही आ जाएगा खाकर आपको। इतना आसानी से बन जाता है और खाने में भी स्वादिष्ट है, बनाने में भी बहुत ही आसान है। प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो झटपट से भी बन जाएगा, एकदम खिला खिला पुलाव है। उसके लिए देखिए ये उड़द दाल की वड़ी मिलती है, आप चाहे तो मार्केट से भी लेके आ सकते हैं, आप चाहे तो घर पर भी बना सकते हैं। मैं तो हर बार घर पर ही बनाती हूँ। इसकी वीडियो जो मैंने घर पर बनाई है उसकी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और यहाँ पर देखिए आलू को भी मैंने काट लिया था, दो से तीन कच्चे आलू को, और दो कप चावल ले लिए मैंने बासमती, उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। गैस को ऑन करेंगे, कुकर रख देंगे, दो चम्मच इसके अंदर तेल डाल देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाए ना तो एक चौथाई चम्मच जीरा, दो इस तरह से लंबे कटे हुए प्याज और दो हरी मिर्ची इस तरह से लंबी काट लीजिए और डाल दीजिए। अब प्याज को ना हल्का लाल होने तक भूनना है। अब देखिए अगर ज़्यादा लाल करते हैं ना प्याज को तो क्या होता है ना कि पुलाव में वो जला हुआ स्वाद आता है, तो वैसा नहीं करना है, बस हल्का लाल हो जाए ना इस तरह से। तो इसके अंदर हम डाल देंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अपने स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं लाल मिर्च पाउडर। अच्छे से मिला लें और लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद ना आपको ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, तुरंत ही आप इसके अंदर ये आलू डाल दें। अब आलू को आप छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं, मैंने इसे लंबा कट किया, दो से तीन कच्चे आलू को छील कर लंबा काट लिया है और ये उड़द दाल की वड़ी भी मैंने डाल दी है। दोनों को मैं ना लगभग एक से दो मिनट तक भूनना है ताकि क्या है ना आलू हल्के से ना कुरकुरे यानी कि क्रिस्पी हो जाए और वड़ी भी अच्छे से ना भुन जाए। तो बस एक से दो मिनट तक लगभग इसी तरह से भूनें। उसके बाद देखेंगे वड़ी पर इस तरह से मार्क्स आ गए, तब इसके अंदर हम डाल देंगे ये चावल। अब आप चाहे तो छोटे चावल भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके घर पर होते हैं, या फिर मैंने तो इसमें बासमती डाले क्योंकि ना बासमती चावल से जो पुलाव बनाते हैं ना वो बहुत ही बढ़िया लगता है। चावल डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लें, फिर इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक डाल दें और इसे फिर से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक ऐसे ही भूनना है। इस तरह से भूनने से ना क्या होता है ना स्वाद और बढ़ जाता है पुलाव का। अब इसके अंदर हम डाल देंगे सिर्फ एक, एक से देखिए एक कप मैंने डाला और एक आधा कप मैंने पानी डाल दिया है। ज़्यादा पानी नहीं डालना, नहीं तो खिला खिला पुलाव नहीं बनेगा। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अब कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे हम दो विसल यानी कि दो सीटी आने तक पकाएंगे। जैसे ही पक जाए ना तो आपको तुरंत ही ढक्कन को नहीं खोलना है, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद ही ढक्कन को खोलें। और देखिए एकदम बढ़िया सी खुशबू आ रही है और ये खिला खिला वड़ी आलू का पुलाव बनकर तैयार है। गर्मा गर्म इसे खाएं आप, अचार भी ले सकते हैं या फिर दही के साथ, बहुत ही बढ़िया लगता है। घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.